Hello everyone, welcome back to the channel. Day 72 पर आ गए हैं और मोर देन वन की सीक्वेंस पूरी फिनिश करके अब अपन आज से matrix match type questions की प्रैक्टिस करेंगे अगले चार दिन के लिए। तो अपन फटाफट से फर्स्ट matrix match पर आ जाते हैं। यहाँ पर काफ़ी सारे कंसेप्ट अब मिक्स्ड रहेंगे, इन्वॉल्व रहेंगे। तो नंबर ऑफ इंटीग्रल सॉल्यूशंस पूछें इससे, तो ये बेगर्स मेथड का कंसेप्ट है। यहाँ पर एक्स वाई जेड सबको minus four minus four minus four पहले ही चाहिए। तो आप अगर वन में से minus four minus four minus four इन सबको अगर आप ऑलरेडी दे दोगे, मतलब एक तरह से आपने से इनमें से फोर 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 ले लिया है, तो आपके पास थर्टीन चीजें बचेगी और फिर ये सारे greater than equal to zero हो जाएंगे। तो थर्टीन चीजों का तीन वेरिएबल पे बेगर लगा लेंगे तो आंसर आ जाएगा थर्टीन प्लस थ्री माइनस वन और नीचे आ जाएगा सी में थ्री माइनस वन, तो ये आंसर आ जाएगा फिफ्टीन सी टू के बराबर, जो कि वन हंड्रेड फाइव होता है। नेक्स्ट में ग्रेटेस्ट टर्म पूछा है, तो ग्रेटेस्ट टर्म के लिए हमारे पास फॉर्मूला होता था, वो होता था एन प्लस वन और अपॉन में हमारे पास होता है वन प्लस मॉड के अंदर ए बाई बी। वन को वन बाई रूट टू से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा thirteen by one plus root two और one plus root two two point four one four ऐसा कुछ आ रहा है। तो ये फाइव से जस्ट बड़ा होगा, इसका अपन इंटीजर पार्ट लेते हैं तो आर आ जाता है, तो आर की वैल्यू फाइव हो जाएगी और जो टर्म है आपका वो हो जाएगा सिक्स। तो आर बराबर फाइव पे अगर सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा सिक्स्थ टर्म के लिए ट्वेल्व सी फाइव वन की power seven one by root two की पावर फाइव। इसको सॉल्व करके अब अपन इसकी वैल्यू निकाल सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास है वो एचपी का फंडा लग रहा है। तो यार देखो एचपी में A one A two A three है तो रेसिप्रोकल एपी में होगा, यानी one by A one one by A two ये सब एपी में है। पुट करेंगे तो ये ऐसा बन गया A one A two plus A two A three plus A three A four, इस तरह से चलता जा रहा है ये कहाँ तक, ए नाइनटी नाइन और ए हंड्रेड तक, और नीचे हमारे पास आ रहा है ए वन ए हंड्रेड। तो इसके लिए अपन को करना कुछ नहीं है, बड़ा ही सिंपल है। One by A one minus sorry one by A two minus one by A one, ये डी हो जाएगा क्योंकि उल्टा करने पर एपी है। तो यहाँ से ए वन ए टू की वैल्यू आपके पास आ जाएगी इसके केस में A one minus A two by D. इसी तरह one by A three one by A two का भी डी होगा, तो ए टू ए थ्री की वैल्यू आ जाएगी आपके पास A three minus A two by D. फिर ए थ्री ए फोर आ जाएगा आपके पास A four minus A three by D, और लास्ट में आपके पास आ जाएगा A hundred minus A ninety nine by D. तो आप यहाँ देखेंगे आपके ऑल्टरनेट टर्म्स जो होंगे यहाँ पर वो क्या होते जाएंगे, कैंसिल। सॉरी यहाँ ए टू आएगा पहले, फिर ए थ्री आएगा, फिर अगले में भी ए थ्री आएगा, फिर ए फोर आएगा। तो आपके ऑल्टरनेट टर्म्स जो है वो यहाँ पर कैंसिल होते जाएंगे सारे के सारे। तो आपके पास लास्ट में बचेगा A one minus A hundred upon में डी। अब इसको अपन एलिमिनेट कैसे करें, तो इस तरह से अगर अपन देखेंगे तो वन बाय ए हंड्रेड और one by A ninety nine, one by A one का जो डिफरेंस होगा, नाइनटी नाइन टर्म्स बीच में आएंगे, नाइनटी नाइन डी होगा। तो यहाँ से A one minus A hundred upon A one A hundred, इसकी वैल्यू नाइनटी नाइन डी आ जाएगी। नाइनटी नाइन डी को डी से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा नाइनटी नाइन के बराबर। लास्ट वाले पार्ट में पूछा एट पॉइंट्स जो हैं, है ना, If eight points out of eleven points are in straight line तो ट्राइंगल कितने बनेंगे? तो बेटा बनने तो चाहिए थे इलेवन सी थ्री, लेकिन एट स्ट्रेट लाइन में, तो माइनस में एट सी थ्री अपन हटा देंगे। तो पी एंड सी और sequence series का एक सिंपल सा matrix match था। और नेक्स्ट पर आ जाते हैं, इसके अंदर बाइनोमियल थ्योरम इन्वॉल्व है। तो ये एक्सपेंशन लिखा हुआ है इसका। सबसे पहले इवन कोफिशिएंट्स का सम चाहिए, A naught, A two, A four, A six. तो उसके लिए अपन क्या करेंगे, पहले वन रख देंगे बोथ साइड, तो यहाँ पे वन रख दो तो फोर की पावर नाइन आ जाएगा, A naught, A one, A two, इस तरह से सम करते जाएंगे ऐसा। फिर एक बार अब आप यहाँ पे माइनस वन रख दो, तो यहाँ पे माइनस वन भी अगर अपन इसके केस के अंदर रख देंगे तो minus one minus one one one, तो उसको माइनस वन भी एक बार अपन यहाँ पुट कर देंगे। माइनस वन पुट करने पर आ जाएगा A naught minus A one, फिर A two minus A three, ऐसे चलता जाएगा। दोनों को ऐड करके जब आप टू से डिवाइड कर दोगे, जैसे ऐड करने पर ऑड वाले क्या हो जाएंगे, डबल हो जाएंगे, हाँ सॉरी कैंसिल हो जाएंगे, इवन वाले डबल हो जाएंगे, A naught, A two, A four ऐसा। बाकी सब क्या हो जाएंगे यहाँ पे अपने पास इधर कैंसिल हो, कैंसिल आउट हो जाएंगे इस तरह से। और फिर टू से अपन पूरे को क्या कर सकते हैं, होल को जो भी अपने पास यहाँ पर आया है सिचुएशन में उससे अपन डिवाइड कर देंगे। नेक्स्ट वाला जो है वो इंटरेस्टिंग है, इसके समेशन में अगर अपन देखें तो चार चार का गैप है, तो वन माइनस वन से काम नहीं चलेगा। वन माइनस वन जो है वो एक्स स्क्वायर बराबर वन के रूट्स होते हैं। चार चार के गैप में आपको क्या करना है बेटा, एक्स की पावर फोर बराबर वन के रूट्स रखने बारी बारी, यानी पहले आप इसमें वन रखोगे तो आप यहाँ पे वन रखोगे तो फोर की पावर थर्टीन आ जाएगा, A naught, A one, A two, A three ऐसा आगे तक चलता जाएगा। फिर आप इसमें रखोगे माइनस वन तो वो जीरो आ जाएगा और वहां पर भी इस तरह से चलता जाएगा। फिर आप इसके अंदर रख दोगे आयोटा, आयोटा पर भी आप देखोगे जीरो आएगा और यहाँ A naught, A one iota है ना, ए टू आयोटा स्क्वायर जो कि माइनस ए टू होता है, ए थ्री आयोटा क्यूब, इस तरह से चलता जाएगा। लास्ट में माइनस आयोटा रखेंगे फिर जीरो आएगा, यहाँ A naught minus A one iota, फिर माइनस ए टू है ना, फिर से माइनस आयोटा का यहाँ क्यूब करेंगे तो ए थ्री आयोटा। अब जब बेटा सबको ऐड करोगे तो लेफ्ट साइड फोर की पावर थर्टीन, राइट साइड सब कुछ कट जाएगा, A naught, A four, A eight, ये फोर टाइम्स बच जाएंगे, फोर से डिवाइड कर देंगे। बाकी दो सीरीज है डायरेक्ट समेशन पर बेस्ड है, जैसे इसका जनरल टर्म लोगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी सी आर, पीछे आर माइनस वन चल रहा है, आर बराबर यहाँ पर चल रहा है अपने पास इसके केस के अंदर टू से ट्वेंटी, तो इसको अपन इस तरह से लिख सकते हैं। तो r into twenty C R, R N C R का सम होता है एन टू की पावर एन माइनस वन, तो ट्वेंटी इंटू टू की पावर नाइनटीन, लेकिन आर बराबर वन से होता है ये, ये आर बराबर टू से है, and that is why R बराबर वन पर जो इसकी वैल्यू आनी चाहिए थी वो अपन इसमें से हटा देंगे। माइनस में हमारे पास यहाँ पे ट्वेंटी सी आर का समेशन है जो टू की पावर ट्वेंटी होता है, लेकिन इसके अंदर भी अगर आप देखोगे तो जीरो और वन गायब है ट्वेंटी सी आर के समेशन में, तो इसमें से ट्वेंटी सी जीरो और ट्वेंटी सी वन हटाना पड़ेगा, तो लिमिट्स ध्यान से देखेंगे। नेक्स्ट वाला स्ट्रेट फॉरवर्ड है बिल्कुल, r into twenty C R, इसका फॉर्मूला याद होना चाहिए, एन इंटू टू की पावर एन माइनस वन से अपन इसको अप्रोच करने की कोशिश कर सकते हैं। पर यहाँ प्रॉब्लम क्या है कि ये इसके आगे नहीं जा रहा, तो ये आपके पास सिर्फ कितना है, ten into twenty C ten. ऊपर तो आपके पास सारे आए थे, नीचे अब आपके पास इसके आगे वाले जो हैं, आगे वाले का क्या मतलब हो गया, आगे वाले का मतलब हो गया eleven into twenty C eleven, है ना। इस टाइप के सारे के सारे टर्म्स नहीं है। तो अगर अपन पूरी सीरीज देखें, जिसका अगर हमें यहाँ पे सम पता है, तो पूरी सीरीज अपने पास क्या आएगी भाई twenty C one, two into twenty C two, three into twenty C three, ऐसे चलता जाएगा, ten into twenty C ten. अगला वाला आता है अपने पास इलेवन इंटू, है ना, ट्वेंटी सी। तो अब इसके केस के अंदर यहाँ देखेंगे तो सेकंड लास्ट टर्म यहाँ पे था nine into twenty C nine. अब अगला आएगा eleven into twenty C eleven, फिर twelve into twenty C twelve, ऐसे seventeen into twenty C seventeen, eighteen into twenty C eighteen, ऐसा। और लास्ट में नाइनटीन सी, यहाँ पे nineteen into twenty C nineteen और twenty into twenty C twenty, साथ में जीरो भी ले लो, zero into twenty C zero. तो इन सब का जो सम होता है ये एन इंटू टू की बार एन माइनस वन होता है। तो अगर अपन इन हमें तो बस इतने पार्ट का ही सम चाहिए ये वाला, तो अगर अपन इनको ऐड कर दे दोनों को तो आप देखो ये सब सेम बन जाते हैं, ट्वेंटी ये भी बन जाएगा ट्वेंटी सी वन, ये क्योंकि twenty C two twenty C eighteen दोनों ट्वेंटी सी टू है, twenty C three twenty seven twenty C seventeen दोनों ट्वेंटी सी थ्री है, तो दोनों को ऐड करने पर यहाँ पर अपने पास ट्वेंटी कॉमन आ जाएगा और अंदर हमारे पास क्या बचेगा, अंदर हमारे पास बचेगा twenty C naught, twenty C one, twenty C two, इस तरह से ये चलता जाएगा। तो इससे भी अपन देख सकते हैं कि हमारे पास आधे वाले पार्ट का सम आ सकता है। तो हमें फिलहाल अगर अपन यहाँ देखें तो अपन को इसी का सम निकालने की जरूरत है। तो हमारा यहाँ पर जो समेशन होगा वो सिर्फ क्या होगा, इतने से पार्ट का होगा, ये वाला। तो ये पूरा वाला जो पार्ट है अपन को, ये वाला पार्ट अपन को पूरा कंसिडर करने की इसके केस के अंदर जरूरत नहीं है। तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं इसके केस के अंदर, जैसे दोनों को ऐड कर दें तो ये वाला एक पार्ट रिपीट नहीं हो रहा, ये ऐसे ही रहेगा। तो two x plus ten into twenty C ten, ये जैसे आ गया टू की पावर नाइन, तो x आ जाएगा टू की power nineteen minus ten into twenty C ten upon two, ऐसा। और फिर अपन अब इस पार्ट के अंदर वापस क्या कर सकते हैं, ये जो ten into twenty C ten बच गया था ये अपन वापस अलग से आकर ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह की अप्रोच भी यूज होती है। तो एग्जैक्टली ये तो नहीं है, तरीका थोड़ा सा डिफरेंट है। तो डी ऑप्शन आप ट्राई करेंगे, आंसर मुझे आप कमेंट्स में बताएंगे, बताऊंगा कौन सा सही आ रहा है। अगर नहीं होता है तो सोल्यूशन में मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर से पहले बता दूंगा। नेक्स्ट sequence series का है, बोल रहा है सारे पॉजिटिव नंबर है, तो ए एम जी एम का हिंट मिल गया यहाँ से। तो y को आप x plus z by two से रिप्लेस कर दो, ऊपर भी और नीचे भी, जहां जहां x plus y है वहां वहां पर आप इसे x plus z by two से रिप्लेस कर दो। तो ये कुछ आपके पास ऐसा बन जाएगा, x plus z by two लगाओगे तो seven x plus z upon two times, यहाँ x plus z by two लेंगे तो ऐसा आएगा।
और फिर अगर अपन यहाँ पर देखेंगे, सॉरी z, और यहाँ पर देखेंगे x plus z by two, तो आ जाएगा सेवन जेड प्लस एक्स, और अपॉन में यहाँ पर भी अपने पास टू आ जाएगा। अब इनको अलग अलग कर दो तो seven x by two z और seven z by two x, इसमें तो सेवन बाई टू कॉमन लेकर आप लगा सकते हो ए एम जी, और बाकी वाला पार्ट अलग हो जाएगा, तो अब आप वैल्यू निकाल सकते हो। नेक्स्ट में बोल रहा है x one x two x three real number है एपी में, तो इसकी क्या वैल्यू होगी? तो अगर इसके रूट्स एपी में है तो अपन a minus d a, a plus d ले सकते हैं। तीनों को ऐड करेंगे तो थ्री ए की वैल्यू वन आ जाएगी। तो एक रूट वन बाई थ्री है तो वन बाई थ्री पुट कर दो, one by twenty seven minus one by nine alpha by three plus beta, ये जीरो आ जाएगा। तो बेटा यहाँ से आपके पास अल्फा प्लस थ्री बीटा की वैल्यू आ जाएगी, और आंसर में आपसे इसका नाइन टाइम्स पूछा है, तो ये अपन निकाल सकते हैं। ऐसा ही नेक्स्ट है, इसके अंदर बोल रखा है कि जो चारों रूट्स हैं वो एपी के अंदर है, तो अब बताओ क्या होगा। तो यहाँ ऑब्जर्व करना बेटा आपको, इसके केस के अंदर अगर आप यहाँ पर देखोगे तो x बराबर वन जो आ रहा है वो इसका वन ऑफ द रूट्स आ रहा है, तो ये आप बाद में काम ले सकते हो। फिलहाल चार नंबर एपी के लिए आप a minus three d, a minus d, a plus d, a plus three d ले सकते हो। तो अगर सबका सम करेंगे तो फोर ए आएगा जो सिक्सटीन के बराबर, तो ए बराबर फोर हो गया, यानी चारों रूट्स हो जाएंगे four minus three d, four minus d, four plus d और फोर प्लस थ्री डी ऐसा। अब इसमें सबका प्रोडक्ट लोगे तो ये हंड्रेड एंड फाइव आएगा, तो अपन भी प्रोडक्ट ले लेते हैं। तो first last second second last multiply कर दो, तो sixteen minus d square into sixteen minus nine d square, ये हंड्रेड एंड फाइव आएगा। डी स्क्वायर को थोड़ी देर टी लेकर अपन क्या कर सकते हैं, सॉल्व कर सकते हैं, तो अपने चारों टर्म आ जाएंगे। ठीक है, अब यहाँ पर आते हैं। अच्छा, कॉमन डिफरेंस जिसको ये डी बोल रहे हैं वो डी मत लेना, अपना कॉमन डिफरेंस टू डी होगा, है ना। तो अपना जो डी आएगा अपन को डबल करना पड़ेगा, टू डी बनाएंगे वो इसका डी होगा। अच्छा, इसके अंदर मिसप्रिंट है, यहाँ पर ये भी होना चाहिए समेशन। अगर अपन यहाँ पर देखेंगे, जैसे यहाँ तो वन रखोगे तो ये a four a six a eight ऐसा चल रहा है, यहाँ पे समेशन ए टू के बराबर a two k plus two है, वन से एन, और दोनों का सम जीरो नहीं आ रहा है। फिर पूछा है कि बताओ कितनी पॉसिबल वैल्यू होगी आर की, तो ये करेक्शन करना है। अब समेशन ए टू के अगर अपन यहाँ पे देखेंगे तो समेशन ए टू के आप देख सकते हो ये आ जाएगा आपके पास a two plus a four plus a six से लेकर के ए टू एन, और ये बराबर आ रहा है अपने पास इसके केस के अंदर यहाँ पर देखें अगर तो a four plus a six plus a eight इस तरह से। टू के भी नहीं, I think two k minus one था यहाँ पे, तो ये भी मैंने ऑनलाइन चेक किया था तभी पता चला था, तो a two k minus one था ऐसा। तो इस जीपी का सम निकालेंगे, इसका फर्स्ट टर्म ए है, टर्म्स नंबर ऑफ टर्म्स दोनों के सेम है, तो आर की power n minus one upon r minus one. दूसरा वाला अगर ये देखेंगे तो ये ए फोर से शुरू हो रहा है, यानी ए आर क्यूब आर की power n minus one r minus one, क्योंकि ये सम जीरो नहीं जा सकता तो ए और आर दोनों यहाँ पे कैंसिल हो जाएंगे, पीछे आर क्यूब बराबर वन मिलेगा, उसकी तीन वैल्यू हो सकती है one omega omega square. Next वाले पर आते हैं, ये भी sequence series पर बेस्ड है। अगर अपन यहाँ देखें तो समेशन एन टू हंड्रेड टेन दे रखा है, मतलब n n plus one by two two hundred ten. तो बेटा इसको सॉल्व करेंगे यहाँ से तो एन की वैल्यू ट्वेंटी आ जाएगी, अब समेशन एन स्क्वायर होता है n n plus one two n plus one by six. अब आप इसके अंदर चुपचाप ट्वेंटी रख दोगे तो twenty into twenty one into forty one by six ऐसा कुछ अपने पास आ जाएगा। तो सेवेंटी इंटू फोर्टी वन तो टू एट सेवन जीरो के आसपास बनेगा। Greatest prime number which is greater than this, तो it is divisible by greatest prime number. कौन सा सबसे बड़ा प्राइम होगा जो इसको डिवाइड करेगा, तो वो जो प्राइम है वो इनमें से किससे बड़ा है वो अपन को देखना है। तो आप इसका प्राइम फैक्टराइजेशन करके देख सकते हैं। नेक्स्ट इंटरेस्टिंग है, इसमें बोल रहा है कि फोर से टू नाइन वन सिक्स के बीच में two n plus one G M डालें। तो जो two n plus one G M आपने इसके बीच में डाले होंगे ये सब जीपी के अंदर होंगे फोर और टू नाइन वन सिक्स के साथ। अब बोल रहा है एन प्लस वन जीएम क्या होगा, तो एन प्लस वन बेटा इसके जस्ट सेंटर में, और अगर जस्ट इसके सेंटर में है तो वो जी एन और G two n plus one का ज्योमेट्रिक मीन होगा, और इसीलिए ये वो फोर और टू एन वन सिक्स का भी जीएम होगा। तो डायरेक्टली आंसर आ जाएगा four into two n one six का स्क्वायर रूट। अच्छा सवाल था। नेक्स्ट में बोल रहा है कि ये जो सीरीज है सी पार्ट में फोर्टी, थर्टी, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी, इसमें से कितने टर्म होंगे जो इंटीजर्स होंगे, तो उसके लिए सीरीज में आगे क्या आएगा, अब उसको देखने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हो। अब ये देखते ही पता नहीं चलेगा पर इसका रेसिप्रोकल एपी में आएगा। तो ये जब रेसिप्रोकल लेंगे तो आप देखोगे कि ये वाले जो टर्म्स आ रहे हैं ये एचपी में आ रहे हैं। अगर आप डिफरेंस लोगे तो ये आ जाएगा वन अपॉन वन ट्वेंटी, ये भी वन अपॉन वन ट्वेंटी, ये भी वन अपॉन वन ट्वेंटी। तो अब यहाँ पर अपन वन अपॉन वन ट्वेंटी ऐड करके बाकी के टर्म्स भी बना सकते हैं, उनका रेसिप्रोकल इंटीजर आना चाहिए। तो वन अपॉन वन ट्वेंटी इसमें ऐड करेंगे, फिर वन अपॉन वन ट्वेंटी इसमें ऐड करेंगे तो ये इंटीजर बन जाएगा वन बाई फिफ्टीन, उल्टा करने पे फिफ्टीन। फिर वापस one upon one twenty add करेंगे, फिर वापस one upon one twenty add करेंगे तो ये वन बाई ट्वेल्व, तो ये ट्वेल्व बन जाएगा। तो इस तरह से आपको ये देखना पड़ेगा कि अगर अपन इसके अंदर जा रहे हैं, मान लो इसके आगे जा रहे हैं वन बाई ट्वेंटी से आगे, तो अगर मैं a plus n minus one d लिखूं तो ऐसे कितने नंबर होंगे जो वन बाई पी के फॉर्म में होंगे सिंप्लीफाई होने के बाद पूरा। तो वहां से आपके पास n इंटू ये यहाँ पर पहले एलसीएम ले लेंगे तो n plus five into p जो आपके पास यहाँ से वन ट्वेंटी आएगा। अब आप यहाँ केसेस बनाएंगे और देखेंगे कि ऐसे कितनी वैल्यूज पॉसिबल है पॉजिटिव n के लिए। लास्ट वाला जो अपने पास है ये इनफाइनाइट एजीपी हो गई। तो इसके अंदर क्या करते हैं, ये पूरा s लेते हैं, फिर अपन r से मल्टीप्लाई करके आगे शिफ्ट करते हैं, तो इधर one by five, four by five square ऐसे चलता जाएगा। दोनों को सब्ट्रैक्ट करेंगे s में से s बाई फाइव, तो आपके पास one plus three by five plus three by five square ऐसे जीपी चलती जाएगी। तो जीपी का सम अपन यहाँ पे निकाल सकते हैं, वन अलग से पड़ा रहेगा, यहाँ आ जाएगा a upon one minus r. तो वन प्लस यहाँ पर three by four, seven by four के अराउंड आ रहा है, तो थर्टी फाइव बाई सिक्सटीन इसकी वैल्यू हो जाएगी। थर्टी फाइव में से सिक्सटीन अपन यहाँ पर सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। कैलकुलेशन एक बार वापस देख लेना, आंसर हो सकता है मेरा शायद गड़बड़ आ रहा है यहाँ पे, पर करना वही है, वन बाय फाइव से मल्टीप्लाई करके आगे शिफ्ट करेंगे, फिर इनफाइनाइट जीपी वाला अपन यहाँ पे तरीका लगा के सोल्व कर लेंगे।
ठीक है, तो नेक्स्ट पर आते हैं अपन। तो यहाँ पे, यहाँ पे प्लस आएगा, ये भी करेक्शन है। अब ये बोल रहा है कि कुछ ट्रांसफॉर्मेशन लगाए हैं सक्सेसिवली, मतलब एक के बाद एक लगे, तो इनके रूट्स में क्या बदलाव आएगा। जैसे x की जगह x प्लस ए ले लिया, तो पहले रूट थे अल्फा बीटा, तो x प्लस ए को आप रख दो अल्फा, ये इसके factor x minus alpha x minus beta है, तो x प्लस ए को अल्फा और बीटा रख दो। तो अब अगर आप देखोगे यहाँ पे रूट्स आ जाएंगे alpha minus a beta minus a, तो इसका रूट होगा alpha minus a beta minus a. H x में अपन ने बी एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया, तो अब अपन बी एक्स को किसके बराबर कर देंगे, पुराने वाले रूट के अल्फा माइनस ए और अल्फा माइनस और बीटा माइनस ए के। तो x आ जाएगा यहाँ से alpha minus a by b, तो ये हो गया alpha minus a by b beta minus a by b. फिर यहाँ चेंज नहीं होंगे क्योंकि यहाँ तो c से मल्टीप्लाई किया, इससे कोई फर्क पड़ेगा नहीं। लास्ट में वापस चेंज हो जाएंगे क्योंकि ये जो माइनस एक्स है आप इसको alpha minus a by b के बराबर रखोगे तो साइन चेंज हो जाएगा, तो ए माइनस अल्फा हो जाएगा। तो ये अपना quadratic का ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ रूट्स का रिवीजन हो गया। नेक्स्ट वाला जो मैच द कॉलम है ये वेक्टर पर बेस्ड है, तो बोल रहा है कि ये तो आंसर ही दे दिया, वेक्टर है, पैरेललोपाइप बना रखा है और 1 2 3 9 8 5 parallel to coordinate plane. बेटा अगर पैरेलल टू कोऑर्डिनेट प्लेन चल रहे हो मतलब आप एक्स वाई जेड एक्सिस के पैरेलल चल रहे हो, तो इसका मतलब फिर वो जो पैरेललोपाइप आप बना रहे हो वो एक्चुअली पैरेललोपाइप नहीं है, वो तो और स्पेशल हो जाएगा, क्यूबॉइड हो जाएगा। तो क्यूबॉइड के एंड पॉइंट पता चल गए आपको, क्योंकि पैरेलल चलोगे तो, तो कोऑर्डिनेट चेंज नहीं होते एक्स वाई जेड के, इसमें तो तीनों चेंज हो गए, मतलब ये डायगनली ऑपोजिट है। तो इसका मतलब z में x में आप 8 चल रहे हो, y में अगर आप देखोगे यहाँ पे तो आप 6 चल रहे हो और z में आप 2 चलोगे, तो 8 6 और 2 पी आर एस ये तीनों साइड्स हो जाएगी। बी में पूछा है कि इसी लाइन पे 1, 1, 1 से 13 यूनिट दूर कौन सा होगा, तो यहाँ भी पोलर फॉर्म लगाएंगे, जैसे x1 plus r cos theta y1 plus r sin theta लेते हैं, तो यहाँ भी x1 y1 z1 से चलेंगे और r डिस्टेंस ही चलेंगे, एक बार प्लस का चलेंगे एक बार माइनस का, बस cos थीटा sin थीटा जगह LMN आ जाता है, डायरेक्शन कोसाइन। तो 3 4 12 का मैग्नीट्यूड निकालोगे तो 13 आएगा, तो यहाँ पर 1/13 आपके पास मल्टीप्लिकेशन में आ जाएगा इस तरह से ये, तो ये बन जाएगा, प्लस है तो 2 2 2 बन जाएगा। और अगर यहाँ पर इसके केस के अंदर, अच्छा सॉरी 3/13 है, 4/13 और 5/13 ये एलिमेंट है, तो 3/13 पे आ जाएगा आपके पास 4, फिर 5 और फिर आपके पास यहाँ पर 12/13 लेंगे, 3 4 12/13, तो एक 4 5 13 आएगा। और यहाँ अगर आप माइनस का लोगे तो 1 माइनस 3 आ जाएगा, 1 माइनस 4 आ जाएगा, 1 माइनस ट्वेल्व आ जाएगा, ऐसा। तो यह अल्फा बीटा गामा आ गया। अल्फा बाई टू पूछा है तो फोर बाई टू और माइनस टू बाई टू दोनों पॉसिबल। नेक्स्ट में पूछ रहा है दो प्लेन दे रखे, unit vector parallel to line of intersection. तो बेटा लाइन ऑफ इंटरसेक्शन दोनों के नॉर्मल का क्रॉस प्रोडक्ट होती है, तो आई जे के का पहले प्लेन के नॉर्मल और दूसरे प्लेन के साथ नॉर्मल में क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे और फिर यूनिट वेक्टर निकाल लेंगे इस फॉर्म में। तो ये तो आसान है।
डी वाले के अंदर बोल रहा है कि ये जो तीन वेक्टर हैं इनसे तीन प्लेन बना रहे हैं, एक बार एक प्लेन के अंदर दो ही वेक्टर होंगे, जैसे आई प्लस जे और जे प्लस के से एक प्लेन बना लिया तो इसका नॉर्मल क्या आएगा, आई प्लस जे का क्रॉस करेंगे इसके साथ, तो i cross j, j cross j, i cross k और जे क्रॉस के, तो ये आपके पास एक नॉर्मल वेक्टर आ गया एक प्लेन का। फिर आप यहाँ पर क्या कर सकते हो, आई प्लस जे का क्रॉस कर सकते हो के प्लस आई के साथ, तो आई क्रॉस के आ जाएगा, आई क्रॉस आई आ जाएगा, जे क्रॉस के और जे क्रॉस आई, तो ये पहला वेक्टर, ये दूसरा वेक्टर। फिर लास्ट में थर्ड प्लेन बनाने के लिए जे प्लस के और के प्लस आई का क्रॉस कर देंगे, तो ये आ जाएगा आपके पास j cross k, j cross i, k cross k और के क्रॉस आई। तो ये तीनों हो गए हमारे नॉर्मल तीनों प्लेन्स के। और बोल रहा है इनसे पैरेलल पाइप का जो वॉल्यूम बन रहा है वो बताना है आपको क्या होगा। आप उसके लिए यहाँ पर क्या कर सकते हो, पहले तो यूनिट वेक्टर बनाएंगे इनका, तीनों का बोल रहा है यूनिट बनाओ, तो तीनों का आप पहले यहाँ पर क्या करोगे, इसके केस के अंदर तीनों का ही अपन को यहाँ पर यूनिट वेक्टर बनाना है। उसके बाद यहाँ पे वॉल्यूम पूछा है तो अपन अब इन तीनों का डिटर्मिनेंट निकाल लेंगे, one by root three, one by root three, one by root three common आ जाएगा और बाकी इन तीनों के जो कोफिशिएंट है उसका अपन बॉक्स प्रोडक्ट ले लेंगे तो वॉल्यूम आ जाएगा। लास्ट सवाल पर आते हैं जो सॉल्यूशंस पे, इक्वेशंस पे बेस्ड है, तो ये इंटरेस्टिंग है। जैसे पहला वाला है तो आप इसको tan x बराबर pi by four minus x by two लिख सकते हो, तो माइनस पाई से पाई में अब आपको क्या करना है, आप यहाँ पे tan x का ग्राफ बनाओगे और अब आप यहाँ पे pi by four minus x by two का ग्राफ बनाओगे, वहां से आप यहाँ पर देख सकते हो कि जब भी अपन यहाँ पर इसके केस के अंदर ग्राफ बनाने जाएंगे तो वो कितनी जगह कट करेगा, उतने सॉल्यूशन आ जाएंगे। ये वाला इंटरेस्टिंग है, इसको भी उधर भेज दो, तो साइन इनवर्स के अंदर mod of x square minus one, pi by two में से कॉस स्क्वायर हटाएंगे, कॉस इनवर्स हटाएंगे तो ये भी साइन इनवर्स आ जाएगा। तो ये तब पॉसिबल है जब दोनों मॉड बराबर है। हालांकि जो सॉल्यूशन आएंगे वो आपको चेक करने पड़ेंगे कि डोमेन के अंदर होने चाहिए माइनस वन से वन, अदरवाइज रिजेक्ट है। तो एक्स स्क्वायर माइनस वन एक बार two x square minus five लेकर सॉल्व करेंगे, एक बार एक्स स्क्वायर माइनस वन को minus two x square plus five लेकर सॉल्व करेंगे, तो यहाँ से थ्री एक्स स्क्वायर की वैल्यू सिक्स यानी एक्स स्क्वायर टू आएगा, जो कि यहाँ रख पा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। इधर से अगर अपन सॉल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर सिक्स आएगा, वो नहीं रख पाएंगे, वो यहाँ पे रिजेक्ट करना पड़ेगा। तो एक्स स्क्वायर टू ले सकते हैं, वहां से दो सोल्यूशन आ जाएंगे plus minus root two. C और भी शानदार है, यहाँ अपन परफेक्ट स्क्वायर बनाने की कोशिश कर सकते हैं, तो इस साइन स्क्वायर की कॉपी करने की कोशिश करो और वन को लिख दो sine square pi x by two plus cos square pi x by two. अब मजा आएगा, परफेक्ट स्क्वायर कंप्लीशन हो जाएगा। ये बन जाएगा x square minus sine pi x by two का होल स्क्वायर प्लस कॉस के अंदर पाई एक्स बाई टू का होल स्क्वायर जीरो, मतलब ये भी जीरो होना चाहिए, ये भी होना चाहिए जीरो, मतलब cos pi x by two होगा जीरो, जो कि पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल पे होता है, तो एक्स की ये सारी वैल्यू आएगी वन थ्री फाइव सेवन, पॉजिटिव भी नेगेटिव भी। और उनको अब अगर अपन यहाँ रखेंगे तो जो आपके पास यहाँ वन है सिर्फ वही इसको सेटिस्फाई करेगा, वहीं पे ये दोनों कैंसिल होंगे, बाकी थ्री फाइव सेवन पे x square sine pi x by two को कैंसिल नहीं कर पाएगा। लास्ट वाला भी इसी तरह इंटरेस्टिंग है, तो यहाँ पर अपन क्या कर सकते हैं, सेक स्क्वायर थीटा है तो सेक स्क्वायर थीटा अपने पास है, इसको वन प्लस टेन स्क्वायर रख देते हैं, तो ये बन जाएगा आपके पास x square plus two x plus two plus three tan square pi x pi x. अब बेटा थ्री टेन स्क्वायर जीरो कर लोगे लेकिन ये जीरो नहीं कर पाओगे, ये x plus one whole square plus one है तो ये कभी जीरो नहीं हो पाएगा, इसका कोई सोल्यूशन नहीं आएगा। तो रिवीजन के लिए, सारे कंसेप्ट के लिए ये matrix match बहुत ही बहुत ही अच्छी चीज, फ्रूटफुल चीज साबित हो सकते हैं। तो बने रहें, अगर आप नए हैं चैनल पे तो कोई बात नहीं, हम क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं, मैं डिस्कस करता हूं, उससे पहले आप पॉज करके सॉल्व कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और पुराने वाले क्वेश्चन जो हमने अभी तक सॉल्व कर लिए हैं डे 70 से पहले, 71 से पहले, वो आप कर सकते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन आपको ट्राई करने। डी पार्ट एक आपके लिए मैं होमवर्क में छोड़ के जा रहा हूँ, जिसका कमेंट में 443 डी पार्ट मुझे आप बताएंगे। कल मिलेंगे अपन 6 और अच्छे matrix match के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।